तो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं बात करूंगा ICICI PO programme के बैच 52 के बारे में कि वो स्टार्ट हुआ है या नहीं हुआ है या कब से होगा, और साथ में नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो है ICICI PO के लिए वो कब आएगी, मतलब कि बैच 53 के लिए आप कब से अप्लाई कर सकते हैं। तो इन दोनों बैचों के बारे में मैं बात करूंगा, मतलब रिक्रूटमेंट के बारे में और बैच 52 जिसका कि सारा कुछ हो गया है, सिलेक्शन प्रोसीजर चल रहा था, बैच स्टार्ट होने का था 6 मई से, तो वो स्टार्ट हुआ है या नहीं हुआ है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखना और स्किप मत करना, ठीक है। और अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप फिर आप उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बैच 52 के बारे में बता देता हूँ कि आप लोगों को ये पता ही होगा कि फाइनल रिजल्ट जो है वो आ गया है, बट अभी तक जो वेबसाइट है, वेबसाइट पे आप जाओगे तो वहाँ पर जो मेरिट लिस्ट जो अपलोड होती है, ठीक, वहाँ पर वो अपडेट नहीं हुई है। वहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा, आप जब जाओगे तो मेरिट लिस्ट फॉर 51 बैच, मतलब इक्यावनवा बैच जो है, फिफ्टी फर्स्ट बैच जो है, तो उसका ही मेरिट लिस्ट वहाँ पे है। अभी तक फिफ्टी सेकेंड बैच का जो है वहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि बैच जो है 52 अभी तक स्टार्ट हुआ नहीं है, क्योंकि वो होना था 6 मई से, 6 मई से स्टार्ट होना था, बट उसका डेट जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया, 17 मई कर दिया गया, और 17 से अभी जो है उसे और एक्सटेंड कर दिया गया है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई, ठीक है, मतलब 24 मई कर दिया गया है के बैच स्टार्ट होगा। बट हो सकता है, मैं भी उसमें ये भी लिखा हुआ था, मुझे पता चला है कि हो सकता है कि वो डेट भी शायद एक्सटेंड हो जाए, तो उसका भी कुछ फिक्स नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है कि अभी सिचुएशन क्या है, तो उसे देखते हुए ये डेट जो है वो एक्सटेंड किया जा रहा है। और बहुत सारे स्टूडेंट का भी जो लोन प्रोसीजर है शायद वो भी अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि आपको भी पता है कि जो अभी सिचुएशन है उसमें बैंक को, मतलब बैंक जो है कितने बजे से कितने बजे तक काम कर रहा है, किसी दिन मतलब कब खुला है, कब ऑफ है, ओपन है, क्लोज है, तो इन सब चीज़ों को लेकर के शायद बहुत लोगों का अभी लोन वाला जो प्रोसीजर था या फिर सेल्फ फंडिंग वाला जो भी है वो शायद अभी क्लियर नहीं हुआ, जिसके वजह से ये लोग डेट शायद एक्सटेंड कर रहे हैं। बट इतना है कि बैच अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, बैच स्टार्ट होगा ट्वेंटी फोर्थ मई से, और अगर सब कुछ ठीक रहा तो हो जाएगा, नहीं तो फिर एक्सटेंड भी हो सकता है। अब बात करूं कि बहुत लोगों ने ये कहा था कि आपने अप्लाई कर दिया है, बहुत लोगों का नहीं हुआ था तो उन लोगों ने फिर से अप्लाई कर दिया है, और अभी अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो देखो, अभी आप लोग चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, या जिन्होंने भी अप्लाई कर दिया है तो फ़िलहाल जो है अभी आप लोगों को एग्ज़ाम के लिए मेल नहीं आएगा, क्योंकि जब तक ये बैच स्टार्ट होगा नहीं, फिर से वहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए वहाँ पर अपडेट मतलब अपडेट किया जाता है, वो लोग अपडेट करते हैं, तो वो जो है अपडेट होता है। तो ये मतलब जो बैच चल रहा है उसके स्टार्ट होने के बाद ही फिर नेक्स्ट के लिए वहाँ पर अपडेट होता है। तो चाहो तो अभी अप्लाई आप लोग कर सकते हो, बट हाँ वो आपको एग्ज़ाम मेल उस साइड से तभी भेजेंगे जब वो फाइनली बैच 53 के लिए ऑफिशियली स्टार्ट करेंगे रिक्रूटमेंट, ठीक है। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात, बहुत लोगों को एग्ज़ाम मेल नहीं आता है, ऐसा भी मैंने Comment देखा है। तो देखो उसके नीचे एक चीज़, एक बात लिखी हुई होती है, शायद वो आप लोग ठीक से ढंग से नहीं पढ़ते हो कि, कि वो क्या करते हैं, आपका जो डिटेल्स है, आप जो एप्लीकेशन फिलअप करते हो वो डिटेल्स आपका वो लोग रिव्यू करते हैं। रिव्यू करने के बाद उसके अकॉर्डिंग उन लोगों को लगता है कि आप सुटेबल हो इस प्रोग्राम के लिए, देन आपको ईमेल आता है एग्ज़ाम के लिए। अदरवाइज़ अगर आप सुटेबल नहीं होते हो, एलिजिबल नहीं होते हो तो नहीं आता है। हालांकि ये बहुत कम लोगों के साथ होता है, ठीक है, ऐसा नहीं है, मतलब मोस्टली को आ ही जाता है, बट कुछ लोगों को नहीं आता है। मैंने Comment भी देखा है और ये बात सही भी है कि कुछ लोगों को नहीं भी आता है। तो कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी होता है जो, जो कि आप लोग शायद फुलफिल नहीं करते होगे, जिसके वजह से आप लोगों को नहीं आता होगा, ठीक है। तो ये है अभी कि आप नेक्स्ट के लिए चाहे तो अप्लाई कर सकते हो, बट आपको वेट करना होगा एग्ज़ाम के लिए। और अब मैं बता दूं कि अगर आपको प्रिपरेशन से रिलेटेड मतलब कोई वीडियो जैसे एग्जाम, इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन, कुछ भी अगर वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल के आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे विजिट कर लो, वहां पर अलग-अलग फोल्डर्स में आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। एक दो अगर वीडियो ऐसा कुछ होगा कि नहीं होगा तो आप वीडियो सेक्शन वाले में थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर लेना, थोड़ी सी मेहनत तो कर ही सकते हो वीडियो ढूंढने में, तो वो कर लेना। सारी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे इस प्रोग्राम से रिलेटेड या और भी जो बैंक के प्रोग्राम है। तो आई होप कि जो मैंने आपको बताया होगा वो समझ में आया होगा कि बैच 52 कब से स्टार्ट हो रहा है, बैच 53 के लिए कब से रिक्रूटमेंट आएगा या कब होने वाला है। तो आई होप कि समझ में आया होगा आपको। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप Comment सेक्शन में Comment कर सकते हो, और जो वीडियो कैसा लगा Comment सेक्शन में Comment करके बताना। तो, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, SHARE करना, Comment करना and don't forget to subscribe. Thank you.